हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का वेलकम टू इलेक्ट्रोनिक स्टडी यूट्यूब चैनल आप सभी को नमस्कार गूट इबनिंग यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कुछ बहुत भी महत्व पूर्ड आपकी जो डॉकुमेंट्स हैं जो आपको कोई भी डॉकुमेंट आपका अगर रह जाता है या ओयामार में कोई भी अगर आप गलती करते हैं तो ऐसे में पेपर आप दे नहीं पाएंगे और आप जो हैसे में भरती से भी वंचित हो सकते हैं उनके बारे में बात करेंगे सीटेट एडमेट कार्ड आपको कब तक जा को सबस्क्राइब कर लें electronic study टेलीग्राम चैनल है हमारा उससे आप जरूर जुड़ें वहाँ पर regular updates हम देते हैं सुपाटेट की classes सब चलती है सुबह नौ बजे एक बजे शाम को साथ बजे रात में यानि original copy और इन्होंने बोला है इनमें से किसी एक प्रमाण पत्र को अपने साथ आपको ले करके जाना होगा ये भी कहा है कि प्रस्क्षड योगिता का प्रमाण पत्र या किसी भी semester का अंक पत्र ध्यान दीजिए सा certificate होना चाहिए या फिर आपका mark seat होना चाहिए किसी भी semester का वो भी original मूल प्रती लिखा है ध्यान दीजिएगा संबंदित प्रस्क्षड संस्थान के प्रचारे सक्षम अधिकारी द्वारा इंटरनेट से प्रापत अंक पत्र की प्रमाण पत्र अगर ऐसा नहीं है तो आपक किसी भी इस्तिति में परीक्षा में बैठने के अनुमती नहीं दी जाएगी ये चीज़ आप बहुत अच्छे से याद रखेगा तो ये हो गई बात documents की OMR को बहुत ही ध्यान से fill करना है बिना कक्ष निरेक्षक के बताय कुछ भी आपको SMF नहीं करना है जब परीक्षा कि की बात कर रहा हूँ ठीक है और यहाँ पर यूपी टेट को लेकर के बात की जाए तो दरसल उत्तर प्रदेश में सब्विंग स्पक्टर नहीं SI भरती की परिक्षा 12 नौंबर से 2 दिसंबर के बीच में तीन फेज में आयुजित की जानी है और उसी में 28 नौंबर को ये ति जानने बहुत अच्छे से आपके द्वारा बार-बार ये मैसेस किया जा रहा था कि सर परिक्षा टलेगी SI का पेपर है और बहुत सारी चीजे वो बच्चे भी मैसेस कर रहे थे जिन्नोंने SI का पेपर भरा ही नहीं है तो बही इतने दिन बाद यूपी टेट आया है तो अ झाले शिंख वार थे गाले तो बहुत दो कि जाने इतने जाओे जाए परिक्ष देया है रहा है तो फो उड़ी हो नहीं है और बहुत अरा दोलेगी एसे पार यूसे नहीं उन Quantum